हेलो गाइस वेल्कम बैक टू अनदर वीडियो और रेंडे मोनो यूट्यूब चैनल और इस वीडियो में आपसे बात करूंगा कि एक फेंटम पावर्ड माइक को अपने स्मार्ट फोन से कैसे यूज कर सकते हैं कैसे कनेक्ट कर सकते हैं तो अगर आपने वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट नहीं किया है कि अगली ओडियो सिरीज आप किस अप पर देखना चाते हैं तो आप comments में ज़रूर बताएं, क्योंकि एगर मैं किसी एक इंसान के लिए content की series शुरू करता हूँ तो और बाकियों के लिए useless थावित हो, तो इससे मेरी महनत बरबाद होगी और time भी बरबाद होगा, तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो ज़्यादा लोगों के लिए suitable हो, ऐसे contents अपने चल पे paste करूँ ठीक है, तो अब चलिए शुरू करते हैं, comments में ज़रूर बताएगा, तो जैसे मैंने कहा ये video होने वाली है, Phantom Power के माइक के ओपर कैसे यूज करते हैं, स्मार्टफोन में connection कैसे करना है, वीडियो बते हैं कि टोस segments में, segment 1 में हम जानेंगे कि क्या-क् होंगे, ये सब करने के लिए, और segment 2 में हम ये जानेंगे कि कैसे connection करना है, चलिए segment 1 शुरू करते है, यहाँ पर शुरू होता है segment 1 और जिन items के हमें ज़रूरत होगे, इनमें से सबसे important और सबसे ज़रूरी है, microphone जो हम use करने वाले है, ठीक है, और वो microphone कैसा होगा, phantom powered mic होग ये XLR to XLR cable, ठीक है, जो एक तरफ ऐसा होता है और दूसरी तरफ एक female connector होता है, ठीक है, ऐसी XLR to XLR cable होने चाहिए, और उसके बाद तीसरी जो चीज है, वो हमारे पास होने चाहिए, एक phantom power supply, यही वो device है, जो external power देती है microphone को, जिससे वो अपना gain maintain कर पाए, तो phantom power supply आपको ठीक होगा, उसके बाद आपको चाहिए होगा, एक XLR to 3.5 mm audio cable, यह एक end से ऐसे होगी, XLR और दूसरे end पर आपके headphone जैसे होगी, ठीक है, यहाँ पर तीर जैक मिलेगा, यानि यहाँ पर तीन वायर का connection हो जाएगा, ठीक है, ठीरस और टीरस हम बार में discuss करेंगे, क्या होते ह हैं, कैसे होते हैं, चलिए, तो headphone जैसा, यहाँ पर आपको एक jack मिल जाएगा, connect करने के लिए, उसके बाद आपको चाहिए होगा, एक audio splitter, अगर आपके phone में headphone jack नहीं है, तो आपको चाहिए होगा, एक USB sound card, जो कि कुछ ऐसा दिखता है, और यह देर सो से 200 के बीच मिल जाता अगर, लेकिन मैं suggest करूँगा कि, अगर offline मिले तो आप ले ले वरना, online थोड़ा सा महेंगा पड़ता हीगे, यह सारे items, purchase कर सकते हैं आप, लेकिन, अगर आपके पास mic palace है, तो जाहिर आपके पास, एक XLR to XLR के भी palace होगी, anyways, तो तेल यह segment 2 शुरू करते हैं, और इसमें हम जानेंगे connection के बारे में, तो step 1 है कि connect XLR to XLR, जो cable है, उसको mic से, यानि जो XLR to XLR आपने male to female लिया है, उसका एक end अपने microphone से connect करना है, और microphone से जो end connect होता है, वो होता है female connector, तो female connected जो है XLR to XLR के मिल का, वो connect कर दें अपने microphone से, दूसरा step कहता है, connect other end to the input port of power supply, यानि जो आपन आपने दूसरा end लिया है, XLR to XLR cable का male connector type है, वो यहाँ पे जो power supply का input है, input के port में, वहाँ पे आपने connect करना है, step 3 कहता है कि XLR to 3.5 mm jack के, जो cable लिए आपने, वहाँ पे जो XLR वाला end है, वो connect करना है output से, और वो output port होगा, power supply का, power supply के output port में, XLR to 3.5 mm cable का XLR वाला end connect करना है, step 4 जो है, XLR का 3.5 mm jack वाला end है, वो connect करना है आपको audio splitter या फिर sound card से, और अगर आप sound card यूज करते हैं, तो आपको एक और extra equipment यूज करना होगा, जो कि OTG adapter कहलाता है, OTG USB के थुरू आपने connect करना होगा, अगर आपके पास 3.5 mm jack वाला phone नहीं है, तो, और audio splitter sound card को अब आपने connect कर देना है, अपने phone से, और phone पे connect होते ही, आप जो है, जो power supply का switch on कर दें, उसमें AC adapter जो आता है power supply के साथ, उसे आप electricity board में लगाएं, और यहाँ पे जो button मिलता है, आपको power supply पे on off का, उसे आप on कर दें, और यहाँ पे आपका mic जो है, properly active हो जाएगा, काम करने के लिए, कोई fix नहीं होता, कितने टाइम रहेगी, कितने टाइम नहीं होगी, तो ऐसे में आपको problem हो सकती है, मैं suggest करूँगा कि आप दूसरा Microsoft करें, different power के requirement ना करता हो, I hope आपको यह वीडियो पसंद आए होगी, पसंद आए like जरू कीजेगा, कोई भी सवाल है, आप comment box में पूच सक है, thank you very much, have a good day.